राष्ट्रीय पार्टी बनने के बाद भी Arvind Kejriwal की पार्टी की जान दिल्ली में अटकी हुई है। यही वजह है कि आम आदमी पार्टी की दिलचस्पी यूपी उपचुनाव में है और ना ही झारखंड और महाराष्ट्र के चुनावों में। कहने को तो आम आदमी पार्टी के नेता ये कह रहे हैं कि वो तो इंडी गठबंधन के लिए कुर्बानी दे रहे हैं, लेकिन हरियाणा में जिस तरह से सारे घोड़े खोलने के बाद जमानत तक नहीं बचा पाई पार्टी, यूपी, झारखंड और महाराष्ट्र में अपनी दुर्गति कराकर दिल्ली में ज्यादा नुकसान नहीं झेलना चाहती। अगर आम आदमी पार्टी इन जगहों से उम्मीदवार उतारती है तो नतीजे हरियाणा से भी बुरे आएंगे और उसका असर दिल्ली के चुनाव पर पड़ेगा। मुख्यमंत्री रहे Arvind Kejriwal पर भ्रष्टाचार के आरोप हैं। उनके साथ ही पार्टी के प्रमुख नेता जेल जाकर आ चुके हैं, जिसका मुख्य कारण वे ही हैं। आम आदमी पार्टी के तीनों तिहाड़ रिटर्न नेताओं ने सबके पासपोर्ट कोर्ट में जमा है ताकि कोई विदेश न भाग सके। इनमें से दो Kejriwal और Manish Sisodia को तो हफ्ते में दो बार थाने जाकर हाजिरी लगानी पड़ रही है। आम आदमी पार्टी की सबसे बड़ी चिंता ये कि इन तीनों पर लगे धब्बों को कैसे धोया जाए। अगर ये दाग नहीं धुले तो दिल्ली में पूरी पार्टी धुल जाएगी। जिन सीटों से ये नेता चुनाव लड़कर जीतते आ रहे हैं, सूत्रों का ये कहना है कि उन इलाकों के हालात बहुत बदल गए हैं। अब इन तिहाड़ रिटर्न नेताओं के लिए सुरक्षित सीटों की तलाश की जा रही है। Manish Sisodia और Satyendra Jain के इलाके में तो आम आदमी पार्टी बीजेपी के हाथों हार चुकी है। लोकसभा चुनाव के नतीजे ये बताते हैं कि Kejriwal की नई दिल्ली सीट पर बीजेपी आगे है। इतना ही नहीं, Kailash Gehlot, Saurabh Bhardwaj, Atishi Marlena की सीटें भी खतरे में हैं। लोकसभा चुनावों में बीजेपी ने इन सीटों पर अपनी बढ़त बनाई, इसलिए Kejriwal की सबसे बड़ी चिंता अपने साथ पार्टी के टॉप लीडर्स के लिए नई सुरक्षित सीटों की तलाश करना है। इसी को ध्यान में रखकर दूसरे राज्यों की जगह अधिक ध्यान देने की जगह आम आदमी पार्टी दिल्ली पर पूरा फोकस किए हुए है। सूत्रों की माने तो दिल्ली विधानसभा चुनाव तक आम आदमी पार्टी पूरी तरह से दिल्ली पर केंद्रित रहेगी। आम आदमी पार्टी की बात करें तो ये पार्टी माहौल और जरूरत के हिसाब से चुनाव लड़ने को लेकर रणनीति में बदलाव करती है और पार्टी ने गठन के दो साल बाद ही देश के प्रमुख राज्यों में चुनाव लड़ डाले। खुद उस समय के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ बनारस में जाकर चुनाव लड़े थे। हालांकि उस समय वो भारी मतों से हार गए थे, मगर पंजाब से उनके चार सांसद चुने गए थे। ये वो समय था जब आम आदमी पार्टी के पास महाराष्ट्र, खासकर मुंबई में कई मजबूत और जमीनी कार्यकर्ता मौजूद थे। वे दिल्ली में होने वाले पार्टी के आयोजन में प्रमुखता से शामिल होते थे और मुंबई में पार्टी के विस्तार की जोरदार वकालत करते थे, मगर किन्हीं कारणों से धीरे-धीरे वे सभी आपसे दूर होते गए। अब महाराष्ट्र में नए कार्यकर्ता जरूर बन रहे हैं, मगर पहले वाली स्थिति अभी नहीं है। सूत्रों की माने तो झारखंड में भी पार्टी का संगठन अभी इतना मजबूत नहीं है।
आप वहां चुनाव लड़ सकें, ऐसी स्थिति नहीं है। यही स्थिति उत्तर प्रदेश उपचुनाव को लेकर भी मानी जा रही है। वहीं राजनीति के जानकार मान रहे हैं कि आबकारी घोटाला और जेल में करीब पांच महीने तक रहने से Arvind Kejriwal की छवि पर दाग बड़े हैं और ऐसे में पूरे देश में जाने की जगह वो अपने इन दागों को मिटाना जरूरी समझते हैं, अन्यथा देश भर में जाने का कोई लाभ होने वाला नहीं। तिहाड़ जेल से भ्रष्टाचार और घोटालों में पकड़े गए तीनों नेता अब सशर्त जमानत पर बाहर आ गए हैं। कुछ महीनों बाद ही दिल्ली के चुनाव होने हैं। लोकसभा चुनाव में साजिश के तहत पकड़ा, झूठे मामलों में फंसाया कहने वाली आम आदमी पार्टी की ये एक बड़ी सियासी मजबूरी है कि उसके तीनों तिहाड़ रिटर्न नेता अब ये बताएं कि उन्हें क्यों पकड़ा और पकड़ा तो किस तरह की यातनाएं दी गई। कोई कह रहा है कि लोकतंत्र नहीं होता तो जेल में ही मर जाता, तो किसी का शुगर लेवल खतरनाक स्तर पर पहुंच गया और किसी की पत्नी हद से ज्यादा बीमार हो गई। लेकिन इस तिकड़ी के बाहर आते ही किसी का जीवन बच गया, किसी का शुगर लेवल ठीक हो गया और किसी की पत्नी चंगी हो गई। मतलब पुराने सारे बहाने खत्म। तो अब Kejriwal और उनकी पार्टी नमक मिर्ची लगाकर ऐसी कहानियां सुनाने लगे कि जिस पर शायद ही कोई भरोसा करे। कहने को ये कहा जा रहा है कि ये सब Kejriwal की रणनीति है, लेकिन हकीकत ये कि ये सब करना और कहना Kejriwal की रणनीति नहीं बल्कि मजबूरी है, क्योंकि आम आदमी पार्टी के पास गिनाने और बताने के लिए कोई उपलब्धि तो है नहीं। इसलिए Kejriwal बेवजह का रोना सुनाकर इस बात को चुनाव जीतने की उम्मीद कर रहे हैं। उन्हें लगता है कि आम आदमी पार्टी के तीनों Kejriwal, सिसोदिया और Satyendra Jain पूरी तरह से पूरी दिल्ली में घूम घूम कर ऐसी हवा बनाने की कोशिश में है जिससे लोगों की सहानुभूति वोटों में बदल सके। Satyendra Jain के बाद अब सिर्फ अमानतुल्लाह खान तिहाड़ में हैं और Kejriwal को उम्मीद है कि उन्हें भी जमानत मिल जाएगी। विधानसभा चुनाव से पहले पार्टी की रणनीति है कि सभी नेताओं की गिरफ्तारी को लेकर जनता के बीच माहौल बनाया जाए। आम आदमी पार्टी लगातार आरोप लगा रही है कि उसके नेताओं को फंसाया गया है। दिल्ली दंगल जीतने के लिए आम आदमी पार्टी के दिग्गज नेता अब जमानत पर बाहर हैं। सांसद संजय सिंह, फिर पूर्व डिप्टी सीएम Manish Sisodia को जमानत मिली। हरियाणा चुनाव से पहले पूर्व मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को भी जमानत मिल गई। अब Satyendra Jain भी जमानत पर बाहर हैं। आम आदमी पार्टी के बड़े नेताओं के जेल जाने को भी मुद्दा बनाने में जुटे हैं आम आदमी पार्टी के रणनीतिकार। उनका आरोप है कि बेवजह आपके बड़े नेताओं को फंसाया जा रहा है। लोकसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी के बड़े नेताओं के बगैर चुनाव मैदान में उतरी थी और दिल्ली में कोई सीट नहीं जीत पाई थी। जेल से बाहर आने के बाद पहले पूर्व उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia ने पदयात्रा के जरिए माहौल बनाने का प्रयास किया। सभी जगह नेताओं की गिरफ्तारी को मुद्दा बनाया गया। जमानत पर बाहर आए पूर्व सीएम Arvind Kejriwal जनता की अदालत लगा रहे हैं। वे जनता के बीच बार बार कह रहे हैं, केंद्र सरकार विपक्षी नेताओं को फंसाने का प्रयास कर रही है। सभी बड़े नेताओं की जमानत पर बाहर आने के बाद आप अपना अभियान आक्रामक करेगी। हालांकि विपक्ष का दावा है कि नेताओं को जमानत न्यायिक प्रक्रिया का हिस्सा है, वे इससे बरी नहीं हो जाते, लेकिन सभी बड़े नेताओं के बाहर आने से पार्टी को राहत मिलती है।
अमित शाह ने एक बैठक में ही महायुति की सीट शेयरिंग का मामला सुलझा दिया, लेकिन एमवीए में Uddhav Thackeray और कांग्रेस के बीच सीटों का ऐसा पेच फंसा है कि वो सुलझने की जगह और उलझता ही जा रहा है। हालात इतने बिगड़े कि Sanjay Raut ने यहां तक कह दिया कि अगर सीट बंटवारे के लिए बैठक में Nana Patole शामिल हुए तो शिवसेना को बात नहीं करनी। Sanjay Raut के कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष Nana Patole पर किए गए तीखे हमले से एमवीए में तकरार तेज हो गई है। Uddhav Thackeray के नेतृत्व में शिवसेना यूबीटी एक तरफ लगातार अपना आधार खोते जा रही है तो दूसरी तरफ कांग्रेस भी ऐसा कोई मौका नहीं छोड़ रही है जिससे Uddhav Thackeray की पार्टी को नुकसान हो। लोकसभा चुनाव में राज्य की 48 लोकसभा सीटों में से 21 पर शिवसेना ठाकरे गुट ने उम्मीदवार उतारे थे, लेकिन उसे केवल 9 सीटों पर जीत मिली। दूसरी तरफ गठबंधन में कांग्रेस को 17 और एनसीपी को 10 सीटें मिली थी। यहां कांग्रेस और एनसीपी का स्ट्राइक रेट शानदार रहा। कांग्रेस को 13 और एनसीपी को 8 सीटों पर जीत हासिल हुई। इसके अलावा कांग्रेस के एक बागी उम्मीदवार ने भी शिवसेना उद्धव गुट के उम्मीदवार को हरा दिया। इस तरह कांग्रेस के पास 14 सांसद है। लोकसभा सीटों के हिसाब से कांग्रेस राज्य की सबसे बड़ी पार्टी है। शिवसेना उद्धव गुट को लोकसभा में औसत प्रदर्शन की कीमत अब इस विधानसभा चुनाव में चुकानी पड़ रही है। कांग्रेस उनके साथ सीटों के बंटवारों में कोई नरमी नहीं दिखा रही है। ऐसे में गठबंधन के भीतर लोकसभा के नतीजों के आधार पर सीटों का बंटवारा हो रहा है। सूत्रों का कहना है कि महाविकास अघाड़ी में सीट बंटवारे का अब तक का जो फॉर्मूला है उसके हिसाब से कांग्रेस सबसे अधिक सीटों पर चुनाव लड़ेगी। कांग्रेस 119, शिवसेना ठाकरे 86 और एनसीपी शरद पवार 75 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। ऐसे में देखा जाए तो लोकसभा की तुलना में इस विधानसभा में शिवसेना का कद काफी कम हो गया है। 2019 की विधानसभा की बात करें तो उस वक्त शिवसेना एकीकृत थी, उसने भाजपा के साथ चुनाव लड़ा था। बतौर एनडीए गठबंधन बीजेपी ने एक सौ बावन और शिवसेना ने 124 सीटों पर चुनाव लड़ा था, लेकिन उसे केवल छप्पन सीटों पर जीत हासिल हुई, यानी आधी से अधिक सीटों पर वो हार गई। दूसरी ओर बीजेपी को 105 सीटों पर जीत मिली थी। 2019 के विधानसभा में कांग्रेस ने 125 सीटों पर चुनाव लड़ा था। ऐसे में देखा जाए तो कांग्रेस पार्टी इस चुनाव में भी अपनी स्थिति से कोई खास समझौता करती हुई नहीं दिख रही है। सीटों के मामले में बड़ा नुकसान शिवसेना ठाकरे और एनसीपी शरद गुट को हुआ है। हालांकि 2019 के विधानसभा में कांग्रेस और एनसीपी के उम्मीदवार की जीत का प्रतिशत भी बहुत अच्छा नहीं रहा था, लेकिन लोकसभा चुनाव के नतीजों ने शिवसेना को काफ़ी समेट दिया है। इस बीच प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले ने कहा कि कांग्रेस और शरद पवार की एनसीपी के लिए अब Uddhav Thackeray की जरूरत खत्म हो गई है। इस कारण उद्धव महाविकास अघाड़ी में अलग थलग कर दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि Uddhav Thackeray कांग्रेस नेतृत्व से मिलने दिल्ली गए थे। उन्होंने शरद पवार से भी मुलाकात की, लेकिन उन्हें कुछ हासिल नहीं हुआ। Bureau report, news of India. सर्दियां शुरू होने से पहले ही दिल्ली की हवा जहरीली होती जा रही है। हर साल ऐसे मौसम में Kejriwal बड़ी-बड़ी बैठकें करते हैं, कभी हरियाणा तो कभी उत्तर प्रदेश पर आरोप लगाते हैं, कभी दिल्ली के किसी मोहल्ले में पानी का छिड़काव भी करवाते हैं और अंत में अगले साल तक पूरे मामले को निपटाने का वादा कर देते हैं। बात खत्म। इस साल भी यही सारा नाटक Atishi Marlena करने वाली है, क्योंकि दिल्ली की हवा साफ होने से रही। यही हाल यमुना के प्रदूषण का है। पाँच साल पहले Kejriwal ने वोट लेने के लिए कहा था कि पाँच साल, सिर्फ पाँच साल और हमें दे दीजिए, 2025 के चुनाव से पहले तक यमुना को पूरी तरह से प्रदूषण मुक्त कर दूंगा और मैं खुद उसमें डुबकी लगाऊंगा। ऐसा नहीं कर पाया तो आप मुझे वोट मत देना। छठ पूजा करीब है और यमुना में जहरीले झाग पहले की तरह उफन रहे हैं, क्योंकि यमुना को न साफ होना था और उसके लिए Kejriwal की सरकार ने पाँच साल में कुछ किया भी नहीं। अब विधानसभा चुनाव से ठीक पहले बीजेपी ने Arvind Kejriwal का वो पुराना वीडियो भी निकाल लिया है, जिसमें तब के सीएम ने वादा किया था कि 2025 के चुनाव से पहले यमुना साफ हो जाएगी और वो खुद इसमें डुबकी लगाएंगे। उन्होंने यहां तक कहा था कि ऐसा न होने पर उन्हें वोट न दिया जाए। भाजपा अब ये वीडियो दिखाकर Kejriwal से पूछ रही है कि वो कब डुबकी लगाकर दिखाएंगे। बीजेपी के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री डॉक्टर Harshwardhan ने Kejriwal का पुराना वीडियो शेयर करते हुए लिखा कि ये ड्रामा याद है या भूल गए Arvind Kejriwal जी। चुनाव भी आ चुके हैं और हमारे पूर्वांचल की माताओं और बहनों का छठ लोक पर्व भी, तो फिर बताइए कब आ रहे हैं आप? आपने अपने कर्मों की तरह माँ यमुना को भी काला कर दिया है, जिसकी पवित्रता और शुद्धता का उल्लेख हमारे पौराणिक ग्रंथों में भरा पड़ा है, उसे दूषित करने का काम आपने किया है। भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता प्रदीप भंडारी ने भी Kejriwal के भाषण का हिस्सा शेयर करते हुए एक्स पर पूछा कि वो कब यमुना में डुबकी लगाने आ रहे हैं। भंडारी ने कहा कि Arvind Kejriwal कब यमुना में डुबकी ले रहे हैं। आम आदमी पार्टी ने दिल्ली का बुरा हाल कर दिया। दिल्ली बीजेपी के बड़े नेता विजय गोयल ने झाग से पटी यमुना का वीडियो दिखाते हुए लिखा कि अब तो जनता भी कह रही है Kejriwal भगाओ दिल्ली बचाओ। Arvind Kejriwal सरकार ने 2015 में वादा किया था कि यमुना को साफ कर देंगे, पर इतने सालों में बस प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और वही घिसी पिटी स्क्रिप्ट से जनता को मूर्ख बना रहे हैं। और दूसरी तरफ यमुना साफ होने की वजह और गंदी हो गई।
भाजपा Kejriwal के जिस वीडियो को शेयर कर रही है वो 2021 का है। तब दिल्ली के मुख्यमंत्री के तौर पर यमुना सफाई के मुद्दे पर एक सवाल के जवाब में Kejriwal ने कहा था कि यमुना मेरी जिम्मेदारी है, मैं तीन चार दिन से देख रहा हूं, बहुत आरोप प्रत्यारोप चल रहा है। यमुना में चाहे हरियाणा से आ रहा है या यूपी से आ रहा है, चाहे कहीं से आ रहा है, यमुना को साफ करने की जिम्मेदारी मेरी है। मैं किसी को दोष नहीं दूंगा। ये सत्तर साल की समस्या है, दो दिन की नहीं। चुनाव के वक्त मैंने दिल्ली के लोगों से पाँच साल मांगे थे। मैंने कहा कि अगले चुनाव में मैं खुद डुबकी लगाऊंगा यमुना में और आप सब लोगों को साफ पानी में डुबकी लगवा दूंगा, नहीं तो मुझे वोट मत देना। मुझे यकीन है जिस तरह हम लोग काम कर रहे हैं, अगले चुनाव तक निश्चित तौर पर हम लोग इसे साफ कर देंगे। हम दोष नहीं देंगे कि हरियाणा ये नहीं कर रहा है। Bureau report, newsofindia.